aamir khan की फिल्म laal singh chaddha का लोगों को बेसब्री से इंतजार था, लेकिन जैसे कि फिल्म ने थिएटरों में दस्तक दी, फिल्म धीरे धीरे पिटती चली गई। laal singh chaddha 11 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। तब से लेकर आज तक फिल्म का दर्शकों पर कोई जादू नहीं चला और उनकी फिल्म औंधे मुंह गिर गई। फिल्म के दसवें दिन यानी दूसरे शनिवार के कमाई के आंकड़े सामने आ चुके हैं, जो aamir khan और उनके चाहने वालों के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है। रिपोर्ट के अनुसार दसवें दिन laal singh chaddha सिर्फ एक करोड़ पचास हजार की ही कमाई कर पाई है, जो कि इस फिल्म के बजट और aamir khan के स्टारडम के हिसाब से काफ़ी कम है। हालांकि शुक्रवार के मुकाबले शनिवार को फिल्म की कमाई में थोड़ा इजाफा हुआ है। शुक्रवार को फिल्म ने एक करोड़ पच्चीस हजार की कमाई की थी। रिलीज के पहले दिन aamir khan की इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर लगभग ग्यारह दशमलव पाँच शून्य करोड़ का कलेक्शन बटोरा था। अब तक इस फिल्म को रिलीज हुए दस दिनों का समय हो गया है और इन दस दिनों में laal singh chaddha लगभग चौवन करोड़ की ही कमाई कर पाई है, जो कि aamir khan की पिछले फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान से भी काफ़ी कम है। गौरतलब है कि ठग्स ऑफ हिंदुस्तान ने रिलीज के पहले ही दिन बॉक्स ऑफिस पर लगभग बावन करोड़ का कलेक्शन किया था। अद्वैत चंदन द्वारा निर्देशित फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन भी लगभग पचास करोड़ रुपए के आसपास है। इतने कम कलेक्शन के साथ laal singh chaddha aamir khan की अब तक सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म में शामिल हो गई है। ऐसे में अगर aamir khan की फिल्म सिर्फ साठ करोड़ रुपए के आसपास पहुंचती है तो bollywood के लिए ये एक चिंता का विषय है। ऐसे और अपडेट के लिए और हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।